भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उत्तर प्रदेश में आयोजित अधिवेशन 1947 तक कितनी बार हुई थी, इसी को हम लोग डिटेल्स में देखेंगे। Indian national Congress उत्तर प्रदेश में कितनी बार आयोजित हुई थी, उसके अधिवेशन जो होते थे, एनुअल सेशन जो था 1947 तक कितनी बार हुई थी, इसका आंसर है नौ बार। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उत्तर प्रदेश के एग्जामिनेशन के लिए, वो कोई भी एग्जामिनेशन हो, वो पीसीएस का हो या फिर कोई भी एग्जामिनेशन उत्तर प्रदेश से रिलेटेड, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हम इसमें देखेंगे अधिवेशन, वर्ष, स्थान, अध्यक्ष और उस अधिवेशन की जो विशेषताएं थी कुछ, उसको हम लोग देखेंगे। हम लोग जानते हैं कि 28 दिसंबर 1885 को कांग्रेस की स्थापना होती है। उसका फर्स्ट सेशन जो है वो बॉम्बे में होता है। फोर्थ अधिवेशन जो होता है वो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में होता है। ये दिसंबर 28-29 के बीच में 1888 में ये आयोजित होता है, जो कि फोर्थ सेशन था उसका अधिवेशन। इसके अध्यक्ष जॉर्ज यूल थे। इसकी विशेषता ये थी कि जो जॉर्ज यूल थे ये पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। हम लोग जानते हैं कि 1885 में जब फर्स्ट अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का, तो उसके जो अध्यक्ष थे वो उमेश चंद्र बनर्जी थे। दूसरा जो अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष जो थे दादा भाई नौरोजी थे, और थर्ड जो अध्यक्ष थे वो बदरुद्दीन तैयबजी थे, और फोर्थ अध्यक्ष जॉर्ज यूल थे। ये पहली अंग्रेज मतलब कि अध्यक्ष थे जो कि कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। ये भी पूछा जाता है कि जैसे फर्स्ट जो अध्यक्ष थे वो हिंदू थे, व्योमेश चंद्र बनर्जी, और फिर व्योमेश चंद्र बनर्जी दो बार बनते हैं, फिर देखेंगे। सेकेंड जो दादा भाई नौरोजी थे वो पारसी थे, और थर्ड बदरुद्दीन तैयब जी थे वो मुस्लिम थे। नेक्स्ट जो है दिसंबर 28-29 को अठारह सौ बानवे में ये एट्थ सेशन था जो कि इलाहाबाद में होता है। इसके जो अध्यक्ष हैं वो व्योमेश चंद्र बनर्जी बनते हैं। ये वही व्योमेश चंद्र बनर्जी हैं जो फर्स्ट अध्यक्ष थे Indian national Congress का। यहाँ पर एक काफी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि मुद्रा नीति में सुधार की मांग ये लोग करते हैं कांग्रेस वाले, जो कि जनरली नहीं मानी जाती है। नेक्स्ट होता है फिफ्टींथ जो इसका सेशन है, दिसंबर 27-28 को 1899 में लखनऊ में होता है। इसके रमेश चंद्र दत्त अध्यक्ष है। यहाँ पर दो चीजें होती हैं majorly, demand for permanent fixation of land revenue. Congress के लोग चाहते हैं कि लैंड रिवेन्यू को फिक्स कर दिया जाए, और दूसरा था कांग्रेस के संविधान को स्वीकार किया गया। कांग्रेस ने भी अपना कुछ नियम कानून बनाए थे, उसी को संविधान कहेंगे, तो वो एडॉप्ट किया गया लखनऊ सेशन जो अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था। फिर होता है ट्वेंटी फर्स्ट सेशन दिसंबर सत्ताईस तीस के बीच में होता है 1905 में बनारस में, जिसके अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले थे। यहाँ पर यह चीज होती है, उस समय पार्टीशन ऑफ बंगाल कर दिया था लॉर्ड कर्जन उस समय था, और पार्टीशन जो 16 अक्टूबर 1905 को लागू हुआ था बंगाल का, उस समय जो था कर्जन चला गया था, उस समय कर्जन नहीं था, लेकिन कर्जन ने पार्टीशन किया था। तो इस जो सेशन में था इसमें कहा गया कि हम अगेंस्ट करेंगे पार्टीशन ऑफ बंगाल का, हम लोग पार्टीशन ऑफ बंगाल का मतलब विरोध करेंगे, यहाँ पर ये इन लोगों ने कहा था। फिर होता है ट्वेंटी सिक्स सेशन दिसंबर 28 29 1910 में इलाहाबाद में होता है। इसके जो अध्यक्ष थे विलियम वेडरबर्न थे। यहाँ पर भारतीय प्रेस एक्ट व देशद्रोही सभा, देशद्रोही सभा अधिनियम वापस ले लिया जाता है। फिर आता है बत्तीसवां, जो कि दिसंबर 26 से 30 के बीच में चला था 1916 में लखनऊ में, काफी इंपॉर्टेंट अधिवेशन था। इसके जो अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार थे। यहाँ पर कांग्रेस और मुस्लिम लीग जो है एक समझौता होता है जिसको कि कांग्रेस मुस्लिम लीग पैक्ट कहते हैं, और फिर रीयूनियन ऑफ कांग्रेस फैक्शन होता है, क्योंकि कांग्रेस में जो स्प्लिट हुई थी सूरत में 1907 में, जो एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट थे उनके बीच में फिर से रीयूनियन हो जाता है। नेक्स्ट जो है फोर्टी फर्स्ट जो है इकतालीसवां सेशन होता है 1925 में कानपुर में होता है। सरोजनी नायडू इसकी अध्यक्ष हैं। ये प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष हैं। यहाँ पर ध्यान देना है, भारतीय महिला अध्यक्ष, इसका मतलब कि इससे पहले कोई अध्यक्ष बन चुका है। फर्स्ट जो महिला अध्यक्ष थी 1917 में कलकत्ता में सेशन हुआ था, यहाँ पर एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष बनी थी, लेकिन वो इंडिया की नहीं थी। तो ये क्वेश्चन इस तरह से आता है, यदि वो कहे क्वेश्चन में कि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी, so answer is Sarojini Naidu. प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, तो वो हो जाएँगी एनी बेसेंट। 1917 के कलकत्ता सेशन में वो अध्यक्ष चुनी गई थी Indian national Congress की। नेक्स्ट होता है पचासवां, ये 1936 में अप्रैल में होता है, लखनऊ में ही होता है। जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष बनते हैं। यहाँ पर पार्लियामेंट बोर्ड की स्थापना होती है। फिर आता है फिफ्टी फिफ्थ, जो कि नवंबर 23 को 1946 में होता है, मेरठ में होता है। जेबी कृपलानी इसके अध्यक्ष थे। और जब देश आजाद हुआ था 15 अगस्त उन्नीस को, उस समय कौन अध्यक्ष थे, तो जेबी कृपलानी थे। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि आजादी के समय यानी कि 15 अगस्त उन्नीस को कांग्रेस के कौन अध्यक्ष थे, तो जेबी कृपलानी थे। तो इस तरह से हम लोगों ने उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के जो आयोजित अधिवेशन थे उन्नीस सौ सैंतालीस तक वो नौ बार थे। तो नौ बार जो अधिवेशन हुए थे वो हम लोगों ने डिटेल्स में देखा। फर्स्ट 88 इलाहाबाद, 92 इलाहाबाद, और ये भी देख लीजिए कि इलाहाबाद में कितनी बार हुआ था, एक बार, दो बार, तीन बार। इलाहाबाद में तीन बार, लखनऊ एक, दो, तीन, लखनऊ भी तीन, ओके, बनारस एक बार, फिर कानपुर एक बार, मेरठ एक बार। चार जो सिटीज है वो यहां पर देखना है नौ बार में। तीन बार इलाहाबाद, तीन बार <clears throat> Lucknow, और ये छह हो गए, एक बार बनारस, फिर कानपुर, फिर कानपुर और लास्ट में मेरठ। ये नौ जो सेशन है उसके सिटी को भी देख लेना है।